Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. So अभी रिसेंटली हमारे चैनल ने ढाई लाख सब्सक्राइबर्स का मार्क क्रॉस किया। अगर आप मुझसे पूछो तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब मैंने ये वीडियो बनाने की जर्नी शुरू की थी यूट्यूब पे अराउंड चार साल पहले, तो मुझे लगता था कि मैं कभी इस नंबर तक तो नहीं पहुंच पाऊंगा। जो मैक्सिमम नंबर था मेरे दिमाग में वो था एक लाख सब्सक्राइबर्स। मुझे लगता था कि अगर मैं कभी एक लाख तक भी पहुंच पाया तो मैं खुद को सक्सेसफुल मानूंगा। बट गेस what, हम ढाई लाख सब्सक्राइबर्स क्रॉस कर चुके हैं and it it gives me immense pride. बहुत खुशी हो रही है मुझे और इस पॉइंट पे मेरे अंदर बहुत सारे इमोशंस हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ इस वीडियो में। सो, सबसे पहले मैं आपको thank you बोलना चाहता हूँ आप सभी लोगों को। आ, मुझे ऐसा लगता है कि इस पूरी जर्नी में आप लोगों का बहुत सपोर्ट रहा है। मल्टीपल टाइम्स ऐसा हुआ जब मुझे लगा कि I should quit, maybe it's not worth it, जितना एफर्ट मैं डाल रहा हूँ इस चैनल में शायद मुझे उतने रिटर्न्स नहीं मिल रहे हैं। But each and every time कुछ ऐसा हुआ आप लोगों की साइड से जिसने मुझे इनफ मोटिवेशन दिया कंटिन्यू करने के लिए, and that is very very important. आज भी कभी अगर मैं लो फील करता हूँ कि यार आज उतना मन नहीं कर रहा काम करने का, एंड गलती से अगर मैं लिंक्डइन खोल लेता हूँ तो मुझे कोई ना कोई पोस्ट या फिर कुछ ऐसा दिख जाता है लिंक्डइन पे जहाँ पे आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने को बोल रहे हो या शेयर कर रहे हो, और वो सब कुछ बहुत बड़ा मोटिवेशन रहता है मेरे लिए और तुरंत मैं वापस आकर के काम करना स्टार्ट कर देता हूँ। नॉट ओनली that, आप लोगों में से बहुत लोग मुझे पर्सनली रीच आउट करते हो और बताते हो कि सर मुझे लगता है कि आपको इस पर्टिकुलर चीज़ में इम्प्रूवमेंट करना चाहिए, या फिर मुझे लगता है कि आपको ये पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहिए, आपको माइक परचेज करना चाहिए, आपको वीडियो क्वालिटी इंप्रूव करना चाहिए। बहुत सारा कंस्ट्रक्टिव फीडबैक आता है and I feel so so grateful कि आप लोग पूरे टाइम इस जर्नी में मेरे साथ रहे हो। किसी भी फॉर्म में आपने कमेंट्स किए हैं, आपने लाइक्स किए हैं, वीडियोस को शेयर किया है, लिंक्डइन पे मेंशन किया है। Each and everything mattered in this journey and that is why I am very very thankful कि इतने सपोर्टिव सब्सक्राइबर्स इस चैनल पे मुझे मिले। सो, ये एक फैक्ट है जो मुझे बहुत अच्छा फील कराता है कि हम ढाई लाख सब्सक्राइबर्स तक पहुंचे। There is one more thing जो मुझे बहुत बहुत अच्छा फील कराती है और वो ये है कि मुझे ऐसा लगता है कि CampusX is a community जो बहुत सीरियस लर्नर्स से मिलके बनी है। uh, जब भी मैं आप लोगों से इंटरेक्ट करता हूँ मुझे और ज़्यादा ऐसा लगता है कि आप लोग सब बहुत ही स्मार्ट और सीरियस लर्नर्स हो। और ऐसा मुझे इसलिए लगता है बिकॉज हमने इस चैनल पे हमेशा फोकस किया इन डेप्थ लर्निंग के ऊपर। एंड that is why कभी भी आप हमारा कोई वीडियो उठा के देखोगे तो आपको दिखाई देगा कि ऑन एन एवरेज जो ड्यूरेशन होता है वीडियो का वो थर्टी मिनट्स या उससे ज़्यादा होता है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई लर्नर सीरियस नहीं है तो वो कभी थर्टी मिनट्स का वीडियो नहीं देखेगा। उसका फर्स्ट चॉइस होगा हमेशा पाँच मिनट का वीडियो देख के कंटेंट समझ लेना। कोई बहुत सीरियस लर्नर ही थर्टी मिनट्स का वीडियो देखेगा और उसको पूरा का पूरा समझने की कोशिश करेगा। सो कंटिन्यूसली इतने लंबे वीडियोस और इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन डालने की वजह से क्या हुआ है कि पिछले चार सालों में सिर्फ वही लर्नर्स इस चैनल पे ग्रेविटेट किए हैं जो सीरियस हैं और इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन प्रेफर करते हैं। सो, ये एक और चीज़ है जो मुझे बहुत बहुत प्राइड देती है। ढाई लाख अगर आप किसी और चैनल के साथ कंपेयर करो तो शायद उतना बड़ा नंबर नहीं है, बट ये फैक्ट कि हमने पिछले चार सालों में इंडिया में डेटा साइंस की एक बहुत सीरियस लर्नर्स की एक कम्युनिटी फॉर्म की है, वो मुझे शायद उस नंबर से भी ज़्यादा खुशी देता है। सो, ये तो बात हो गई thank you की, बट thank you के साथ साथ मुझे आपको सॉरी भी बोलना है। और मुझे सॉरी इसलिए बोलना है because शायद आपने ये बात नोटिस की भी होगी कि पिछले एक साल मैं इस चैनल पे बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं रहा हूँ। आप शायद देख रहे होगे कि मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोस नहीं डाले हैं पिछले एक साल में, और रीज़न एक्चुअली बहुत ही सिंपल है। मैंने आपके साथ ये बात शेयर भी की थी पिछले साल। uh, मैं I became a father and for the first time I became a father. तो this last year has been difficult उस सेंस में, because I guess you can understand कि अगर आप एक न्यूक्लियर सेटअप में एक बच्चे को रेस कर रहे हो, specially in the first year, things are generally very difficult. और होता क्या है कि आपके लिए आपका पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों को बैलेंस कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और मेरे साथ भी एग्जैक्टली यही हुआ कि बहुत ज़्यादा टाइम पर्सनल चीज़ों में गया और उतना टाइम और उतनी एनर्जी बच नहीं पाती थी कि मैं आकर के यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा वीडियोस डाल पाऊँ। सो दैट इज़ वाई पिछले एक साल में मेरी जो अवेलेबिलिटी रही है वो थोड़ी कम रही है इस चैनल पे। और I would like to say sorry specially to people जो डिपेंडेंट थे मेरे कंटेंट के ऊपर, दे वर वेटिंग कि मैं और वीडियोस डालूंगा। I am really sorry अगर मेरी वजह से आपका नुकसान हुआ। बट uh, एक अच्छी चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, और वो अच्छी चीज़ ये है कि पिछले कुछ दिनों में uh, एक पॉजिटिव चेंज आया है। पॉजिटिव चेंज ये है कि धीरे धीरे अब थोड़ा ज़्यादा टाइम मैं निकाल पा रहा हूँ काम के लिए, थोड़ा ज़्यादा एनर्जी बच रही है और मोटिवेशन बहुत ज़्यादा है। सो, मुझे लगा कि now I should get back on YouTube and start making a lot of videos. So in my mind बहुत बड़ी चीज़ है ये, because पिछले छः महीनों से मैं बहुत फ्रस्ट्रेट होता था आपके कमेंट्स पढ़ के। मुझे लगता था यार क्यों मैं और टाइम नहीं निकाल पा रहा, क्यों मैं और एनर्जेटिक फील नहीं कर रहा वीडियोस बनाने के लिए। सो uh, वो सारा फ्रस्ट्रेशन एक्चुअली मोटिवेशन में बदल गया है अब जब मुझे टाइम मिल रहा है। सो I was thinking कि uh, क्या करना चाहिए मुझे।
किस टॉपिक पे मुझे वीडियोस बनाने चाहिए। काफ़ी सोचने के बाद मुझे ऐसा लगा कि रादर देन टॉपिक्स के बारे में सोचने के, अगर मैं ऐसे सोचूं कि कौन से वीडियोस बनाने पे सबसे ज़्यादा वैल्यू क्रिएशन होगा आप लोगों की लाइफ में, तो वो एक बेटर अप्रोच होगा। अब वैल्यू क्रिएशन तब होता है जब आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते हो। तो मैं सोचने लगा कि आप लोगों की लाइफ में अभी ऐसी कौन सी प्रॉब्लम है जिसको मैं सॉल्व कर सकता हूँ, और आंसर ठीक मेरे सामने था। पिछले छः महीनों में I can not even tell you the count, मुझे इतने मैसेजेस और मेल्स आए हैं आप लोगों की तरफ से जहां पर एक कॉमन क्वेश्चन मुझसे पूछा गया है कि सर आप जेन ए आई और एल एल एम्स के ऊपर यूट्यूब पे कंटेंट कब डालोगे। सर जेन ए आई और एल एल एम्स बहुत फेमस हो गए हैं, इंडस्ट्री में बहुत डिमांड है, we need you to make content on these topics. And I thought कि मुझे यहाँ वहाँ देखने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग खुद आकर के मुझे बता रहे हो कि आपकी लाइफ में अभी क्या प्रॉब्लम है। The problem is this कि जेन ए आई और एल एल एम्स पिछले दो सालों में बहुत पॉपुलर हो गए इंडस्ट्री में। अ, अभी हर लेवल पे आप अगर देखो तो इन दोनों चीज़ों की बात हो रही है एंड इंडस्ट्री में खूब सारी फंडिंग हो रही है। अ, ऐसे स्टार्टअप्स में जो जेन ए आई और एल एल एम्स के स्पेस में काम कर रहे हैं, खूब सारी फंडिंग हो रही है, तो फिर ऑब्वियसली नई जॉब ओपनिंग्स आ रही हैं, और नई जॉब ओपनिंग्स आ रही हैं तो ऑब्वियसली आपको लग रहा है कि आपको इन टेक्नोलॉजीज़ को पढ़ करके ये जॉब्स क्रैक करनी चाहिए। अब प्रॉब्लम क्या है कि जब आप जेन ए आई और एल एल एम्स पढ़ने जाओगे तो आपको ये दोनों चीज़ें थोड़ी सी डिफिकल्ट लगेंगी, और मुझे ऐसा लगता है कि this is the problem that I should solve. So problem तो मैंने आइडेंटिफाई कर ली कि आप लोग जेन ए आई और एल एल एम सीखना चाहते हो because उसका मार्केट में बहुत डिमांड है, बट समहाउ आप लोगों को ये डिफिकल्ट लग रहा है। बट मैं थोड़ा इस प्रॉब्लम को और अच्छे से समझना चाहता था। मैं समझना चाहता था कि ऐसी क्या चीज़ है, ऐसे क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से जेन ए आई और एल एल एम्स आपको डिफिकल्ट लगते हैं। तो इस बात को समझने के लिए मैंने अपने कुछ पेड स्टूडेंट्स को रीच आउट किया, ऐसे स्टूडेंट्स जो काफ़ी दिनों से मेरे टच में थे। तो मैंने उनसे बहुत डिटेल में ये डिस्कशन किया और समझने की कोशिश की कि जब आप जेन ए आई और एल एल एम्स के बारे में पढ़ने जाते हो तो आपको क्या समझ नहीं आता। तो कुछ चीज़ें निकल के आई जो बहुत इंटरेस्टिंग है और वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। उसके लिए I first share my screen. So student से बात करने के बाद मुझे तीन मेजर प्रॉब्लम्स दिखाई दी। सबसे पहली प्रॉब्लम जो निकल के सामने आई वो थी कि जो जेन ए आई और एल एल एम्स का पूरा का पूरा फील्ड है वो इतनी तेज़ी से इवॉल्व कर रहा है कि एडजस्ट करने का टाइम नहीं मिल पा रहा स्टूडेंट्स को। सो, दो साल पहले ही शायद ये फील्ड पिक्चर में आया है, बट इन दो सालों में इतना सारा इम्प्रूवमेंट हुआ है, इतनी सारी नई लाइब्रेरीज आई हैं, इतने सारे नए टर्म्स कॉइन हुए हैं कि as a student it's very very overwhelming सब कुछ कवर कर पाना। सो, ये मुझे सबसे बड़ी प्रॉब्लम दिखाई दी जेन ए आई और एल एल एम सीखने के प्रोसेस में जो स्टूडेंट्स फेस कर रहे हैं। प्रॉब्लम नंबर टू जो थी वो निकल के आई कि अभी तक भी बहुत सारे स्टूडेंट्स कोई proper learning resource figure out नहीं कर पाए। जैसे कभी भी आप किसी टॉपिक की बात करो तो जनरली उस टॉपिक के ऊपर कोई एक ऐसा रिसोर्स होता है जो सभी को पता होता है और सभी उसको फॉलो करते हैं। आई I T J E में जब आप फिजिक्स की बात करो तो एच सी वर्मा थे। सिमिलरली मैथ्स वगैरह की स्कूल में बहुत सारी फेमस बुक्स हुआ करती थी। बट सिंस ये पूरा का पूरा फील्ड इतना नया है कि इस पॉइंट पे कोई एक सिंगल रिसोर्स फिगर आउट हो नहीं पाया, which means कि आपको थोड़ी चीज़ किसी एक रिसोर्स से सीखनी पड़ती है, थोड़ी चीज़ किसी और रिसोर्स से सीखनी पड़ती है। अब प्रॉब्लम ये है कि पता ही नहीं है कि अच्छे रिसोर्सेज कहाँ हैं, हैं भी या नहीं। तो ये प्रॉब्लम नंबर टू है। प्रॉब्लम नंबर थ्री मैंने जो आइडेंटिफाई की लोगों से बात करने के बाद, वो मुझे समझ में आया कि it is impatience. सो हो क्या रहा है कि सिंस मार्केट में जॉब्स दिखाई दे रहे हैं, इससे स्टूडेंट्स के अंदर एक इम्पेशंस डेवलप हो रहा है कि हमें जल्दी से जल्दी कुछ भी करके पढ़ के इन जॉब्स के लिए अप्लाई करना है। अब इस प्रोसेस में स्टूडेंट्स क्या गलती कर रहे हैं कि वो बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो फंडामेंटल्स हैं उनको स्किप कर दे रहे हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। मान लो एक स्टूडेंट है जो अभी Machine Learning के फंडामेंटल्स एक्सप्लोर कर रहा है और उसको दिखाई दे रहा है कि यार मैं लिंक्डइन में जब भी खोलता हूँ तो दिखाई देता है कि जेन ए आई और एल एल एम्स में जॉब्स हैं। तो सडनली से उसका जो फोकस है वो Machine Learning से हट जाता है और वो सोचता है कि मुझे as soon as possible Gen A I सीखना चाहिए। तो उसने Machine Learning छोड़ दिया, डीप लर्निंग भी उसने थोड़ा बहुत जल्दबाजी में पढ़ के छोड़ दिया, ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर उसने थोड़ा बहुत पढ़ा और उसके बाद सीधे कूद गया जेन ए आई पढ़ने। अब आपको पक्की बात है कि प्रॉब्लम होगी अगर आप ऐसा अप्रोच यूज करोगे। Gen A I L L Ms are built on top of multiple things. So जब तक आप फंडामेंटल्स क्लियर नहीं करोगे तब तक कोई सीन ही नहीं है कि आप जेन ए आई और एल एल एम्स को मास्टर कर पाओ। सो ये तीन मेजर रीजंस मुझे दिखाई दे रहे हैं कि क्यों स्टूडेंट्स को जेन ए आई और एल एल एम्स की फील्ड को क्रैक करना डिफिकल्ट लग रहा है।
सो now that मैंने आपको प्रॉब्लम्स बता दी और मैंने खुद ये प्रॉब्लम समझ ली, अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्या सोल्यूशन तैयार किया आप लोगों के लिए। सो, अगर आप मुझसे पूछो कि एल एल एम्स और जेन ए आई को सीखने का आइडियल लर्निंग पाथ कैसा दिखना चाहिए, तो I would show you this picture. यहाँ पर मैंने स्टेप बाय स्टेप लिखा है कि जेन ए आई और L-, और एल एल एम्स को सीखने के पहले आपको क्या-क्या और सीखना चाहिए। मुझे लगता है सबसे पहले स्टूडेंट्स के पास Machine Learning के फंडामेंटल्स का क्लैरिटी होना चाहिए। मैं ये नहीं बोल रहा कि आपको Machine Learning के हर एल्गोरिदम का इंटरनल वर्किंग पता होना चाहिए, बट जो भी मेन एल्गोरिदम्स हैं और जो Machine Learning का वर्कफ्लो है वो आपको पता होना चाहिए। एक प्रोजेक्ट कैसे बिल्ड किया जाता है Machine Learning में वो आपको पता होना चाहिए। बहुत जो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स हैं, ओवरफिटिंग, अंडरफिटिंग, रेगुलराइजेशन, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। एक बार जब आप ये सीख लो, मुझे लगता है उसके बाद आपको फंडामेंटल्स ऑफ डीप लर्निंग की तरफ बढ़ना चाहिए। और डीप लर्निंग में artificial neural network, convolution neural network और रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क, ये तीनों चीज़ें आपको आनी चाहिए। और कुछ और जो फंडामेंटल्स हैं वो भी आपको आने चाहिए, जैसे कि बैक प्रोपोगेशन क्या होता है, न्यूरल नेटवर्क्स को ऑप्टिमाइज़ करने के अलग-अलग क्या तरीके हैं, क्या-क्या ऑप्टिमाइजर्स यूज़ किए जाते हैं, ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपको पता होने चाहिए। एक बार जब आप यहाँ तक पहुँच जाओ, उसके बाद आपकी मेन जर्नी शुरू होती है। आपको सबसे पहले ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर अच्छे से सीखना चाहिए, because आज भी जेन ए आई के स्पेस में 80-90% जो मॉडल्स आपको दिखाई देंगे वो ट्रांसफॉर्मर बेस्ड मॉडल्स ही हैं। तो ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर से ये सारी चीज़ शुरू हुई थी, ये आर्किटेक्चर आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए। अब एक बार जब आप ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर पढ़ लो, उसके बाद आपको वो गलती नहीं करनी जो बाकी कर रहे हैं, डायरेक्टली जेन ए आई पे कूद गए। नहीं, there is one intermediate stage, और वो इंटरमीडिएट स्टेज है कि आप ट्रांसफॉर्मर्स को प्रैक्टिकली प्रॉब्लम्स के ऊपर कैसे अप्लाई किया जाता है वो सीखो। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज है। यहाँ पे आप सीखते हो अलग-अलग टाइप के transformer architectures, encoder based, decoder based, encoder decoder based. उसके बाद यहीं पे आप सीखते हो कि ट्रांसफॉर्मर्स का प्री ट्रेनिंग कैसे किया जाता है। यहीं पे आप सीखते हो कि ट्रांसफॉर्मर का फाइन ट्यूनिंग कैसे किया जाता है। आप यहाँ पे सीखते हो कि ट्रांसफॉर्मर्स को ऑप्टिमाइज कैसे किया जा सकता है, ट्रांसफॉर्मर का इन्फरेंस कैसे हैंडल किया जाता है, ट्रांसफॉर्मर्स को डिप्लॉय कैसे किया जाता है, एंड नॉट ओनली दैट, अलग-अलग टाइप के एप्लीकेशंस को कैसे बिल्ड किया जाता है with the help of transformers, अलग-अलग डोमेन में ट्रांसफॉर्मर्स का इस्तेमाल कैसे होता है, जैसे कि विजन के डोमेन में। ये सब कुछ आपको पहले पढ़ना पड़ेगा। और जब आप एक बार ये पढ़ लो, फिर फाइनली मुझे लगता है कि आप रेडी होते हो जेन ए आई और एल एल एम्स पढ़ने के लिए। तो this is the ideal learning path जो मुझे लगता है किसी को फॉलो करना चाहिए अगर वो जेन्युइनली जेन ए आई और एल एल एम्स के स्पेस में अच्छा करना चाहता है। तो ये मेरा विजन है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि इस विजन को अचीव करने के लिए मैंने क्या प्लान किया है। अ, अगर आप मेरे चैनल पे जाओगे तो आपको ऑलरेडी ये फर्स्ट थ्री स्टेजेस कवर्ड दिखाई देंगे। Machine Learning पे मैंने इनफ वीडियोस बना रखे हैं, फंडामेंटल्स ऑफ डीप लर्निंग मेरा hundred days of deep learning playlist में कवर्ड है और ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर भी मैंने कवर कर लिया है। So now my plan is to focus on these two stages, और ये मैं कैसे करने वाला हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सो, मैं अगले कुछ दिनों में तीन डिफरेंट प्लेलिस्ट के ऊपर काम करने वाला हूँ। uh, मैं आपको तीनों के बारे में बताता हूँ। जो फर्स्ट प्लेलिस्ट है जो मैं नेक्स्ट वीक से शुरू करूँगा वो होगी पाईटॉर्च के ऊपर। सो, अगर आपको नहीं पता है तो PyTorch is a deep learning library. I am pretty sure आपने टेंसरफ्लो का नाम सुना होगा। आप पाईटॉर्च को उसका एक कंपेटिटर समझ सकते हो। uh, और पाईटॉर्च की अहमियत पिछले कुछ दिनों में बहुत बढ़ गई है, स्पेशली जब से ये जेन ए आई और एल एल एम्स का पूरा स्पेस पॉपअप किया है। मोस्टली आपको दिखाई देगा कि कभी भी कोई एल एल एम रिलेटेड काम होगा या कोड लिखा जाएगा तो वहाँ पे पाईटॉर्च का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। और धीरे-धीरे ऐसा लग रहा है जैसे पाईटॉर्च पॉपुलैरिटी में टेंसरफ्लो को पीछे छोड़ रहा है और जेन ए आई और एल एल एम्स के लिए PyTorch has become the number one deep learning framework. So अगर आप जेन ए I, L L AIIMS और ट्रांसफॉर्मर्स को मास्टर करना चाहते हो तो इट्स अ गुड आइडिया कि आप पाईटॉर्च एक बार अच्छे से सीखो। सो यहाँ पर वही फिलॉसफी मैं यूज़ कर रहा हूँ कि अगर आपको एक पेड़ को छः घंटे में काटना है तो चार घंटे आपको अपनी आरी को शार्पन करने में लगाना चाहिए। तो हमें भी अगर ट्रांसफॉर्मर्स को प्रैक्टिकली यूज़ करना सीखना है और जेन ए I, L L AIIMS पढ़ना है तो उसके लिए जो सबसे पावरफुल टूल अवेलेबल है पाईटॉर्च, हमें उसको सीखना चाहिए। तो this will be the first playlist. बहुत बड़ी प्लेलिस्ट नहीं होगी, बस इसमें इतने वीडियोस होंगे कि आप पाईटॉर्च को मास्टर कर लोगे और गोइंग फॉरवर्ड कभी भी किसी का भी कोड अगर आप देखोगे पाईटॉर्च में आपको परेशानी नहीं होगी और अपना खुद का कोड आप ऑब्वियसली लिख पाओगे। इतना हम लोग मेक श्योर करेंगे इस प्लेलिस्ट में। I am assuming around fifteen to twenty videos यहाँ पे होंगे, नॉट मोर देन दैट. एक बार जैसे ये प्लेलिस्ट कंप्लीट होती है, प्लेलिस्ट नंबर टू होगी प्रैक्टिकल ट्रांसफॉर्मर्स बोल के, जहाँ पे मैं वो सारी चीज़ें आपको करके दिखाऊंगा जो मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताई। अलग-अलग types of transformer architectures, transformer का प्री ट्रेनिंग, ट्रांसफॉर्मर का फाइन ट्यूनिंग, ट्रांसफॉर्मर का ऑप्टिमाइजेशन, ट्रांसफॉर्मर का इन्फरेंस, ट्रांसफॉर्मर का डिप्लॉयमेंट और ट्रांसफॉर्मर अलग-अलग एन एल पी एप्लीकेशंस में कैसे यूज़ होता है, ट्रांसफॉर्मर विजन के डोमेन में कैसे यूज़ होता है, वो सब हम यहाँ पे कवर करेंगे। And this will become a fundamental prerequisite to the next playlist, which will be the final playlist, and it will be on Gen AI and LLMs. So this is my plan. और मुझे लगता है कि अगर मैं ये अप्रोच लूँ तो मैंने जो प्रॉब्लम्स आपको बताई अभी, मैं इनको सॉल्व कर सकता हूँ। कैसे? पहली प्रॉब्लम मैंने क्या बोली थी कि ये पूरी की पूरी फील्ड इतनी तेज़ी से इवॉल्व हो रही है कि स्टूडेंट्स को एडजस्ट करने का टाइम नहीं मिल रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि कभी भी कोई फील्ड अगर बहुत तेज़ी से इवॉल्व हो रही हो तो वहाँ पे अगर आपको तेज़ी से सीखना है और उस फील्ड में बने रहना है तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके जो फंडामेंटल्स हैं वो क्लियर हों। अगर आपके फंडामेंटल्स क्लियर है ना तो आप नई चीज़ें भी तेज़ी से सीखते हो। सो अगर आप मेरा रोड मैप फॉलो करोगे तो I am very sure कि आपके फंडामेंटल्स इन प्लेस होंगे, और अगर आपके फंडामेंटल्स इन प्लेस होंगे तो नई चीज़ें भी आप तेज़ी से सीखोगे। सेकेंड है, मैंने आपको बोला था कि कोई प्रॉपर लर्निंग रिसोर्स अवेलेबल नहीं है, तो मेरा तो गोल ही यही है कि मैं इतना एक्सपेंसिव कवरेज आपको दूं कि एक बहुत बढ़िया रिसोर्स तैयार हो जाए और आप हमेशा आकर के इस चैनल पे इन वीडियोस को रेफ़र करो जब भी आपको कुछ भी जेन ए आई और एल एल एम से रिलेटेड सीखना है। और थर्ड जो प्रॉब्लम है वो एक्चुअली मैं सॉल्व नहीं कर सकता, वो आप खुद सॉल्व करोगे। मुझे बस आपकी साइड से इतना सपोर्ट चाहिए कि जो भी वीडियोस मैं बना रहा हूँ आप पेशेंस शो करके वो सारे वीडियोस पूरा का पूरा देखो और स्टेप बाय स्टेप मैनर में आगे बढ़ो without skipping anything. And that's the support that I need from your side. And obviously I would like कि आप इस प्लेलिस्ट को या इन तीनों प्लेलिस्ट को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, बट वो आप करोगे मुझे पता ही है। सो या this is my solution जिसके ऊपर मैं काम करना स्टार्ट करूँगा नेक्स्ट वीक से। And I will be very honest, मैं बहुत एक्साइटेड था ये आपके साथ शेयर करने के लिए, और आई रियली होप कि जो भी मैंने यहाँ पे बताया आपको वो पसंद आ रहा है और आप एक्साइटेड हो उसके लिए। बाकी I am open to feedback and suggestions. अगर आपको लगता है कि मेरे इस पूरे के पूरे सोल्यूशन में कुछ भी कमी है या फिर कुछ ऐड किया जा सकता है तो आप प्लीज़ कमेंट्स में लिख के बताना। मैं डेफिनेटली आपका कमेंट पढ़ूंगा और अगर मुझे लगता है कि वो ऐड होना चाहिए तो मैं उसको डेफिनेटली इस पूरे के पूरे सोल्यूशन फ्रेमवर्क में ऐड करूंगा। ठीक है, बाकी मेरी साइड से I would like to do a promise कि I will stay true to whatever I have said right now. मैं अपना 120% लगाने वाला हूँ इन तीनों प्लेलिस्ट के ऊपर, और मोर देन दैट मैं खुद बहुत एक्साइटेड फील कर रहा हूँ। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम ऐसा लग रहा है जैसे इन वीडियोस को बनाने में मज़ा आएगा। सो या अब एक काम और करते हैं। आ, पिछले छः आठ महीनों में आपकी साइड से कुछ और क्वेश्चंस मुझे रिसीव हुए हैं बहुत बड़े नंबर्स में, तो मुझे लगता है कि उनको भी आंसर करना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। So let's move on to that. So तीन क्वेश्चंस मुझसे बहुत पूछे जाते हैं और मैं उन तीनों क्वेश्चंस को क्विकली आंसर करने की कोशिश करूंगा। पहला question is around the deep learning playlist. आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर आपने जो नए तीन प्लेलिस्ट अनाउंस किए हैं उसके बाद डीप लर्निंग प्लेलिस्ट का क्या होगा, तो मैं आपको इसका आंसर देने की कोशिश करता हूँ। So deep learning playlist 90% complete हो चुका है।
और अगर मैं अपने ओरिजिनल प्लान की बात करूँ तो उस ओरिजिनल प्लान में बस चार मेजर टॉपिक्स कवर करने बाकी हैं। सो, मुझे बर्ट कवर करना है, जीपीटी कवर करना है, ट्रांसफॉर्मर्स का फाइन ट्यूनिंग कैसे किया जाता है वो कवर करना है, और फिर अनसुपरवाइज्ड डीप लर्निंग पे मुझे थोड़ा सा कवरेज देना है, which will include two major topics. One is auto encoders and second is GANs. तो ऑनेस्टली अभी जो मैंने आपको बताया उसमें जो प्रैक्टिकल ट्रांसफॉर्मर वाली प्लेलिस्ट है उसमें बर्ट, जीपीटी और फाइन ट्यूनिंग ये तीनों टॉपिक्स कवर होंगे। तो जब उस प्लेलिस्ट में ये टॉपिक्स कवर होंगे तो मैं वही वीडियोस डीप लर्निंग प्लेलिस्ट में भी ऐड कर दूंगा। तो बस बचा है unsupervised deep learning, which means auto encoders and GANs. तो ये दो टॉपिक्स मैं कोशिश करूंगा जितनी जल्दी हो जाए मैं इनको शूट करके इस प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा। ऑनेस्टली गैन्स के ऊपर ऑलरेडी मेरे पास एक वीडियो है तो मैं उसको ऐड कर सकता हूँ प्लेलिस्ट में। ऑटो एनकोडर्स के ऊपर मुझे काम करना बाकी है। तो this is my explanation. Basically आप ऐसे समझो कि डीप लर्निंग प्लेलिस्ट इवॉल्व हो गई into another playlist called practical transformers, that's it. So I hope ये क्वेश्चन मैं आंसर कर पाया। Second question is around M L ops का एक प्लेलिस्ट मैंने स्टार्ट किया था इस साल, उसका क्या अपडेट है, उसमें बिल्कुल भी वीडियोस नहीं आए। तो अगेन रियली सॉरी, बट ये प्लेलिस्ट कंटिन्यू होगी और इस प्लेलिस्ट में नवंबर ऑनवर्ड्स आपको वीडियोस देखने को मिलेंगे, ठीक है। एंड थर्ड क्वेश्चन जो मुझे आता है वो होता है अराउंड पेड कोर्सेज के कि सर CampusX में और नेक्स्ट हम कौन से पेड कोर्सेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो uh, शायद आपको अभी तक इतना समझ में आ गया होगा कि हम बहुत ज़्यादा कोर्सेज रिलीज़ करने में uh, भरोसा नहीं करते। I personally believe कि बहुत सारे पैरेलल कोर्सेज अगर आप चलाओ तो क्वालिटी थोड़ा सा रिड्यूस होता है। सो हम सेलेक्टिवली कोर्सेज लॉन्च करते हैं। अभी तक हमारे पास चार पेड कोर्सेज हैं, deep learning, I am sorry, D S M P one, D S M P two, Power B I and deep learning for computer vision. और ये चारों कोर्सेज सही तरीके से कंडक्ट हो रहे हैं। Now our next focus is data analytics mentorship program. So अभी तक हमने डेटा एनालिटिक्स के डोमेन में बहुत फोकस नहीं किया था, हम बहुत ज़्यादा डेटा साइंस के ऊपर फोकस कर रहे थे। बट now पिछले छः महीनों में I have built a team of other teachers और वो बहुत अच्छे तरीके से बाकी कोर्सेज कंडक्ट करा रहे हैं। तो now we are going to expand into the domain of data analytics, because आज भी डेटा के डोमेन में जो सबसे ज़्यादा जॉब्स अवेलेबल हैं और फ्रेशर लेवल पे जो सबसे एक्सेसिबल जॉब है वो डेटा एनालिटिक्स का ही है। तो हम Next month as in November में एक नया कोर्स स्टार्ट करेंगे जो कि अराउंड सिक्स टू एट मंथ्स का होगा, जहाँ पे हम बहुत डिटेल में डेटा एनालिटिक्स आपको पढ़ाएँगे। सो जो भी प्री जो भी चीज़ें आपको पढ़नी होती है डेटा एनालिटिक्स में, Power B I, M S Excel, statistics और पाइथन एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें इस कोर्स में बहुत डिटेल में कवर की जाएँगी। फ़ी भी हमने अभी हालाँकि प्लान नहीं किया है, बट बहुत अफोर्डेबल होगा। और इसके बारे में मैं एक डिटेल्ड वीडियो लॉन्च करूँगा विद इन अ वीक, वहाँ पे आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो this is going to be our next course. उसके बाद भी कुछ कोर्सेज आएँगे, बट अगेन मैं one course at a time लेके चलना चाहता हूँ। सो राइट नाउ अगर आप मुझसे पूछो कि CampusX का नेक्स्ट कोर्स कौन सा होने वाला है, तो it is going to be data analytics mentorship program. ठीक है, तो I really hope मैं आपके सारे क्वेश्चंस आंसर कर पाया, सारे मेजर क्वेश्चंस आंसर कर पाया। इसके अलावा और कोई क्वेश्चन है अगर आपका तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, I try to reply. अब वन लास्ट थिंग, Diwali आने वाली है, हमने भी ढाई लाख सब्सक्राइबर्स का मार्क क्रॉस किया, तो सेलिब्रेशन बनता है। सो मेरे पास आपके लिए एक छोटा सा गिफ्ट है और वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सो गिफ्ट ये है कि अगर आप अगले एक हफ्ते में हमारी वेबसाइट से हमारा कोई भी कोर्स परचेज करोगे तो आपको फ्लैट फिफ्टीन परसेंट ऑफ मिलेगा, विच मीन्स अगर आप D S M P two खरीदने जाओगे तो वो आपको टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के बदले अराउंड नाइन थाउजेंड में मिलेगा। D S M P one खरीदने जाओगे तो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड के बदले अराउंड फोर्टी एट हंड्रेड में मिलेगा। और बाकी कोर्सेज के ऊपर भी ये सेम डिस्काउंट रेट एप्लीकेबल है for the next seven days. Honestly मैं बहुत ज़्यादा डिस्काउंट्स देने में बिलीव नहीं करता हूँ, बिकॉज मेरे को लगता है कि जो भी कोर्स मैंने बनाया है बहुत मेहनत से बनाया है और मैं उसका बहुत फेयर प्राइसिंग रखता हूँ। बट फिर देर आर सर्टन डेज जब ऐसी चीज़ें करनी चाहिए, और I feel कि this is a big occasion, two fifty K subscribers hit किए हैं और दिवाली भी आने वाली है, तो this is the biggest discount जो मैंने अभी तक कभी भी ऑफर किया है पिछले दो सालों में। So if you are someone जो हमारा कोई भी कोर्स परचेज करने के मूड में थे, तो this is the right time. In the next seven days you can go and purchase any of our courses and get a flat fifteen percent off. So I hope मैं आपको थोड़ा खुश कर पाया इस अनाउंसमेंट के साथ। बाकी uh, जो भी मुझे कहना था इस वीडियो में मैंने कह दिया है, और आई होप मैंने आपके डाउट्स क्लियर कर दिए और जो भी अनाउंसमेंट्स मैंने की हैं, आई जस्ट होप कि आपके अंदर उन अनाउंसमेंट्स को लेकर के एक पॉजिटिव फीलिंग है, बिकॉज मेरे अंदर तो है। I am super excited for my return on YouTube for my second innings, and I am just I just plan to make it very special. बहुत एफर्ट डालना चाहूँगा और वो जो तीनों प्लेलिस्ट मैंने बोली हैं, I would like to make them like really really great playlist. So that's it for the video guys, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।